दही खाने वाले सुन्लो जरा दही में अजवाइन मिलाकर खाने से कबज की सिकायत दूर होती है यह पेट के लिए बहुत फायदेमंद है यदि आप दही को खाकर मुँ में कुछ तेल के लिए रखें और उससे कुल्ला करें तो आपके मुँ के छाले भी ठीक हो जाते हैं यह पेट को साफ रखने के साथ मुँ को भी साफ कर देती है एक चमस दही में थोड़ी सी नीबू की कुछ भूने डाल कर चहरे पर मसाज करने से ब्लीच जैसा काम करती है चहरे पर निखार आजाता है अगर आपको रूसी की समस्या है तो दही को अपने सिर पर कुछ देर मसाज करें और फिर आदा घंटे बाद सादा पानी से धो दें आपकी रूसी एक दिन में ही खतम हो जाएगी दही ठंडी होती है इसलिए दही का सेवन करने से हमें गर्मियों में लो नहीं लगती दही में अधिक मात्रा में केल्सियम पाया जाता है दही खाने से हमारी हट्डिया मजबूत होती है प्रति दिन दही खाने से हमारा शुगर लेवर भी कंट्रोल में रहता है दही में कैलसियम होता है जिससे कि आपके दांत भी मजबूत रहते हैं गर्मियों में तवचा पर सरबर्न होने के बाद दही से मलना चाहिए इससे सरबर्न और टैन में फायदा मिलता है गर्मियों के मौसम में दही और उससे बनी छाज का प्रियोग करने से हमारी पेट की गर्मी शांत होती है और हमें सक्ति मिलती है